नमस्कार मैं आपके साथ हंजना और आप देख रहे हैं तक खबरदार नियूज आईए एक नज़र डालते हैं कुछ खास खबरों पर नशीय की दवा खिलाकर डॉक्टर ने किया रेप दाथ में दर्द का इलाज करने के बहाने किलिनिक में ले जाकर किया दुसकर्म गौालियर में दाथ के दर्द का इलाज कराने आई एक महिला को नशी की दवा खिलाकर डॉक्टर ने किलिनिक के रूम में ही उसका दुसकर्म किया है नशीय में होने के करण महिला विरोध नहीं कर सकी लेकिन शरीर पर होने वाली हल चल उसे महसूस हो रही थी गटना आदित पुरम महाराजपुरा में दो दिन पहली की है महिला ने घटना के बाद महाराजपुरा थाना पहुंच कर शिकायत की है जिस पर पुलिस ने डॉक्टर के खिलाफ मामला दर्द कर लिया है अभी डॉक्टर नहीं पकड़ा गया है शहर के गोला का मंदर इस्तित पट्री रोड निवासी 23 वरसी महिला ने शिकायत किया है कि वैं मूल रूप से उत्तर प्रदेश की रहने वाली है यहां वैं जॉब के लिए आई थी और अभी वैं अपने लिए नौकरी तलास रही थी पिछले कुछ सब्ता से उसके दांट में दर्द हो रहा था जिस पर वैं दांट के दर्द का इलाज कराने के लिए आदित पुरम इस्तित डॉक्टर प्रतिक नायक के क्लिनिक पर गई थी डॉक्टर ने दांट देखने के बाद उसे निकालने के सला दी तो वैं दांट निकलवाने के लिए तयार हो गए दांट निकालने के कैकर डॉक्टर ने उसे चार टैबलिट दी जो उसने खा ली इसके बाद डॉक्टर ने एक इंजेक्शन लगाए तो वै अच्छे थो गई कुछ दिर बाद उसे महसुस हुआ कि डॉक्टर उसके साथ गलत काम कर रहा है तो उसने विरूत करने का प्रयास किया लेकिन दवाओं के असर से वै उसका विरूत नहीं कर सकी जब वै थाने पहुंकी तब भी बेसुत थी वारदाद की शिकार महला नशे की दवा से बेसुत थी लेकि इसके बाद वै भी किसी तरह इसी हालात में ओटों बेट कर महराज पर थाने पहुंकी और मामले की शिकायत की पुलिस ने उसकी हालत देकर उपचार के लिए भिजवाया और हालात में सुधार होने पर पूशतास के बाद मामला दर्ज कर लिया है आरोपी डॉक्टर फरार वारदात के बाद पुलिस ने आरोपी की तलास में दविश थी लेकिन क्लीनिक पर ताला लगा मिला आप पुलिस डॉक्टर की जानकरी जुटा कर उसे दवोशनी के लिए जुट गई है फिल हालवे पुलिस के हाथ नहीं आया है पुलिस का कहना इस मामले में टी आई महराज पुरा आलोग सिंग भधोरिया का कहना है कि मला की शिकायत पर डॉक्टर के खिलाव दुसकर मसाइथ अनिधाराओं में मामला दर्ज कर लिया क्या है डॉक्टर की तलास की जा रही है जल्द ही पकड़ लिया जाएगा